नमस्कार दोस्तों, अक्सर चोर क्या करते हैं कि आपके घर में रात में आएंगे और आपका dog का नाम लेंगे, जैसे कि जायरो जायरो, या फिर आपके dog को उसका फेवरेट खाना खिला देंगे और आपका dog झूमते झूमते खाना खाएगा और चोर चोरी भी कर लेगा। ऐसे में क्या होता है, बहुत सारे लोग बोलते हैं कि उनके dog को aggressive बनाना है। तो आज के इस वीडियो में जो तरीका मैं आपको बताऊंगा वो फॉलो करिएगा, अमेजिंग रिजल्ट मिलेगा। तो दोस्तों सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा दो टिप्स। एक तो बहुत ही आसान होगा जिससे आप अपने dog को aggressive बना सकते हो सिक्योरिटी पर्पस के लिए और गार्डिंग पर्पस के लिए। और दूसरा तरीका बताऊंगा थोड़ा सा हार्ड होगा, इसमें आपको सीखना भी पड़ेगा और फिर अपने dog को सिखाना भी पड़ेगा। तो दोस्तों हमारे साथ है ये बहुत ही प्यारा सा German Shepherd. दोस्तों इसका नाम है जैरो। अब दोस्तों आप लोग देख रहे हो Pomtoy Anurag YouTube channel. तो दोस्तों सिंपल तरीके वाले में मैं आपको आज बताऊंगा कि कोई सीटी बजाए तो फिर आपका dog उस पर और भी ज़्यादा aggressive हो जाए। चोर को क्या लगेगा, अरे सीटी बजाएंगे ये dog तो आ जाएगा, लेकिन dog उल्टा ही रिएक्ट करेगा। तो सबसे पहला तो ये मैं बता दूंगा, और दूसरा ये भी बताऊंगा कि अनजान आदमी आपके घर पे आए तो ये dog कैसे टूट पड़े उस पर एकदम ऐसा कि जो सामने वाला आदमी है वो एकदम से सतर्क हो जाए, डर जाए। अब दोस्तों जो तीसरा चीज़ मैं बताना चाहूँगा, अगर आप लोग बोलोगे तो ही मैं बताऊँगा कि बहुत सारे लोग दूसरे का दिया हुआ चीज़ खा लेते हैं। तो ऐसे में क्या होगा कि बाई चांस अगर चोर रात में आ गया तो ऐसे तो आपके dog को फुसला लेगा और आपका dog उसके अंदर चला जाएगा। तो अगर आपको ये ट्रेनिंग चाहिए कि कोई और आदमी दे और आपका dog खाना वो खाए नहीं, अगर ये चाहिए तो नीचे कमेंट कर दो और ये भी कमेंट कर देना कि आपके dog का फेवरेट फूड क्या है और वो क्या खा लेता है, जिससे मैं जब भी वीडियो बनाऊंगा तो ये चीज़ मेंशन कर दूंगा कि ये चीज़ अगर दिया गया है तो dog को कैसे मना किया जाए। क्योंकि देखिए जो चोर होते हैं अक्सर आपके घर में आते जाते रहते हैं और उसको पता होता है कि आपके dog का नाम क्या है, उसको क्या फेवरेट पसंद है। तो इसके लिए मैं ऐसे करके मेहनत करूंगा और आपको बताऊंगा भी। चलिए दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको नॉर्मली बतलाना चाहूँगा जिससे आप अपने dog को एकदम aggressive बना सकते हो ताकि अनजान आदमी आपके घर में ना आ जाए। तो दोस्तों जैसा मैंने बताया था आपको कि सबसे पहले मैं सिंपल तरीका बताऊंगा। तो ये जो सिंपल तरीका है इसमें आपको कुछ भी नहीं करना है, बस आंख मूंद करके सो जाना है। यहाँ पर आपको क्या करना है, केवल और केवल कि अपने dog को किसी ऐसे dog के साथ छोड़ दीजिए जिसको गार्डिंग करना आता है, जिसको दूसरे पे अटैक करना आता है, और कोई अनजान आदमी आए तो वो dog उस पर टूट पड़ता है। तो अगर आप अपने dog को उसके साथ रखोगे तो ये भी मात्र पाँच से सात दिन के अंदर सीख जाएगा। दोस्तों मैंने अपना जब एलिना लाया था तो वो कुछ भी नहीं बोलता था, कुछ भी बार्किंग नहीं करता था, लेकिन एक दिन दोपहर में उसने ऐसा चिल्लाया, ऐसा चिल्लाया, मैं डर गया कि हुआ क्या dog को, इतना तेज़ चिल्लाया था। मतलब एक दिन में उसने इतना तेज़ चिल्लाया कि मैं इमेजिन नहीं कर पाया। तो कभी-कभी ये आपके dog के साथ भी हो सकता है। तो अपने dog को किसी और dog के साथ छोड़ दीजिए जो ऑलरेडी गार्डिंग करता है, गार्डिंग सीखा हुआ है, अटैक करता है।
तो कभी-कभी इसमें आपका dog गलत बिहेवियर भी सीख लेगा। तो ये चीज़ मेंशन करके रखिएगा कि जिस dog के साथ आप छोड़ रहे हो उसके साथ कोई गलत आदत नहीं है। तो इसमें आपको कुछ भी नहीं करना है, आपका dog आराम से सीख जाएगा। अब दूसरा तरीका है, वो थोड़ा सा हार्ड है, एकदम हार्ड नहीं, उसमें भी आप अपने dog को ट्रेंड कर सकते हो। देखिए दोस्तों, कोई भी dog है वो गार्डिंग करेगा ही करेगा, चाहे वो German Shepherd है, चाहे वो इंडियन स्पिट्ज है, चाहे वो पग है, पग भी करेगा, एकदम मस्त वॉच dog होता है। आपके पास पग है तो नीचे कमेंट ज़रूर कर देना। पग भी करेगा, ची हुआ हुआ भी करेगा, कोई भी ब्रीड है थोड़ा बहुत तो वो करेगा ही। लैब्राडोर क्यों ना हो, बहुत सारे लोग बोलते हैं कि लैब्राडोर कि वो वॉचिंग नहीं करते हैं, गार्डिंग नहीं करते हैं। तो अगर आपके पास लैब्राडोर है तो आप कमेंट करके बताइए, सारे लोगों का कन्फ्यूज़न भी दूर हो जाएगा। तो वो भी करेंगे, कम करेंगे लेकिन करेंगे ज़रूर। तो दोस्तों सबसे पहले आपको क्या करना है कि आपके dog को ये बतलाना है कि उसका बाउंड्री क्या है, क्योंकि अगर आपके घर पे एकदम आदमी आते रहेगा जाते रहेगा और आपका dog भी खुला हुआ है तो उसको उसका बाउंड्री पता नहीं चलेगा। तो सबसे पहले आपको क्या करना है कि उसको ये बतलाना है कि उसके घर का बाउंड्री क्या है। इसके लिए आप अपने घर में बाउंड्री दे दो, या फिर आप अपने dog को ये गाइड करो कि उस बाउंड्री के अंदर रहे। जैसे कि अगर वो उस बाउंड्री के बाहर जा रहा है तो उसको उसके पास बुला लीजिए। तो ये करिएगा तो आपके dog को एक बाउंड्री सा महसूस रहेगा। या फिर दोस्तों उसको बांध करके रखिए, एक छोटे से कमरा में रखिए या फिर एक केज में रखिए। हमेशा नहीं रखना है, बट ये एक फिक्स उसको होम बतलाना कि ये इसका घर है। इस घर के आइडिया से क्या होगा कि घर के साइकोलॉजी से ये क्या समझेगा कि ये मेरा घर है और ये मेरा बाउंड्री है, इस बाउंड्री का भी भावना इसके दिमाग में आ जाता है। तो ये चीज़ भी आप अपने dog को ज़रूर करिए। तो बाद में आपको खोलना भी है, ऐसा नहीं कि हमेशा उसको बंद करके रखिए। हमेशा तो dog घूमता नहीं है, जब घूम ले फिर उसको हमेशा तो फिर उसको घर में रख दीजिए। तो ये चीज़ आप कर सकते। अब तीसरे में आपको क्या करना है कि दोस्तों आप अपने dog को अटैक का ट्रेनिंग दीजिए या फिर बार्किंग का भी ट्रेनिंग दीजिए। ये जो दोनों ट्रेनिंग है बहुत ही इजी है, मैं आपको सिंपल तरीके से बता देता हूँ। दोस्तों आपका dog नॉर्मली कभी ना कभी बार्क तो करता ही होगा, तो उस मोमेंट पे आपको क्या करना है कि वो कैच करना है कि ये सांप पर बार्क कर रहा है या फिर गाय पे बार्क कर रहा है या फिर किस चीज़ पे बार्क कर रहा है। गलत बिहेवियर नहीं सिखाना, बट उस मोमेंट को आपको कैच करना है और उसी समय आपको बोलना है बार्क बार्क। और आपका dog अगर ये चीज़ समझ गया और बार्क किया तो उस समय उसको अप्रिशिएट करिए और कुछ खाने के लिए दे दीजिए, इससे आपका dog बार्किंग सीख जाएगा। अब दूसरा आपको क्या करना है, अटैक वाला सिखाना है। अटैक वाला मैं सिंपल टिप्स मैं आपको बता देता हूँ। दोस्तों ये छोटा सा वीडियो है, बट बहुत सारी चीज़ मैं आपको बतला रहा हूँ सिंपल सिंपल टिप्स में। आपको नॉर्मली क्या करना है अटैक वाले में कि कोई भी खिलौना लेना है अपने dog को, ऐसे ऐसे करिए और आपका dog उसको पकड़ेगा, उसके साथ खेलेगा। और आपको क्या करना है, खींचना है उसको, ऐसे करके खींचना है खींचना है, तो आपका भी dog उसको खींचेगा, आप भी खींचिएगा, वो भी खींचेगा। और बीच में उसको लीव इट करिए, जब वो छोड़ दे तो उसको अप्रिशिएट करिए। फिर उसको जब पकड़ाना हो तो उस समय उसको बोलिए अटैक, तो ऐसे बोलिएगा वो उस चीज़ को पकड़ लेगा। तो ऐसे ऐसे करके आप उसको बड़े चीज़ों पर भी एक्सपर्टाइज कर सकते हो कि वो उस पर अटैक करे। तो ऐसे में क्या हुआ कि आपका बाउंड्री है और घर के बाहर कोई आए तो उस समय आप अपने dog को बोलिए बाहर का अटैक। ऐसे में क्या होगा कि बार्किंग भी वो करेगा और अटैक करने के लिए वो दौड़ेगा भी। तो उसके बाद आपको कमांड भी करना है, अपने dog को कमांड के अंदर रखना है, नहीं तो ये चीज़ डेंजरस हो जाएगा। आप ये German Shepherd को देख सकते हो, बहुत ही ज़्यादा शक्तिशाली है। एक आदमी को तो हमेशा पछाड़ने के लिए काफ़ी है, दो तीन आदमी को भी पछाड़ सकता है। इसलिए गलत चीज़ मत सिखाइएगा, उसको कमांड के अंदर रखना है। नो, लिव इट, स्टे, ये सब चीज़ आपको पहले ही सिखा देना, जो कि कमांड ट्रेनिंग होता है। तो इससे आप अपने dog को बाद में गाइड कर पाओगे। अब लास्ट में एक और सिंपल चीज़ मैं आपको बता देता हूँ, ये थोड़ा सा हाई लेवल का aggressive आपका dog बन जाएगा। वैसे बनाना नहीं चाहिए बट हाई लेवल का aggressive आपका dog बन जाएगा इससे। यहाँ पर आपको क्या करना है कि एक चीज़, एक मोमेंट आपको कैच करना है जिसमें आपका dog थोड़ा सा aggressive हो रहा हो। जैसे कि कोई फेवरेट ट्रीट है, कोई फेवरेट बिस्किट है, वो आपने खाने के लिए दिया और उस समय आप उस खाने को खींचो, ऐसे करके खींचो, तो हो सकता है कि आपका dog उस समय ऐसे करके चिल्लाए। या फिर कोई और dog है आपके पास तो उसको थोड़ा सा अप्रिशिएट करिए कि उसके पास जाए, तो उस समय आपका dog थोड़ा सा आ, मतलब कि गुर्राए। तो वैसा मोमेंट आपको बार बार अपने dog के साथ रिपीट करना है ताकि वो गुर्राए ऐसे करके। और इसी चीज़ को, इसी मोमेंट को आप एक आदमी के साथ भी कन्वर्ट कर सकते हो। कोई आदमी है, थर्ड पर्सन आदमी है जो घर के बाहर से क्या करे कि लकड़ी ले ले और आपके dog का जो नाम है वो नाम एकदम प्यार से बुलाए, जैसे चोर बुलाते हैं, जैसे नाम इसका जायरो है, तो उस आदमी को भी बोलिए कि चोर के जैसे इसका नाम ले, जायरो जायरो, और लकड़ी से इसके खाने को या फेवरेट टॉय को जिससे ये घुर्राता था वो चीज़ रिपीट करे। तो ये क्या करेगा कि वो नाम सुनते ही और लकड़ी देखते ही ये एकदम aggressive हो जाएगा। तो ऐसे में क्या होगा कि आपके dog के पास कोई चोर भी आए, कोई भी पहचान का आदमी आए जो आपके dog को डाइवर्ट करना चाहता है, वो जैसे ही इसका नाम लेगा, जैसे ही सीटी बजाएगा, वैसे ही aggressive हो जाएगा और चोर सोचेगा भाई ये क्या चीज़ है कि मैंने इसको फुसलाने का कोशिश किया और ये उल्टा एकदम अटैक ही कर रहा है। तो ये जो लास्ट वाला चीज़ मैंने बताई ये बहुत ही फैबुलस है। इसमें आपको खुद दिमाग लगाना होगा और खुद अपने dog पे मेहनत करना होगा, क्योंकि कोई भी ट्रेनिंग है उस पर का, काफ़ी ज़्यादा मेहनत लगता है। कोई भी ट्रेनर आप हायर करोगे तो वो भी काफ़ी ज़्यादा मेहनत करेंगे आपके dog को ट्रेंड करने में। इसीलिए जो उसका फ़ी होता है दस हज़ार, पंद्रह हज़ार या फिर पाँच हज़ार, ऐसे जैसा ट्रेनर होते हैं वैसा वो फ़ी लेते हैं पर मंथ का। तो दोस्तों ये तो हो गया ट्रेनिंग के लिए। अगर दोस्तों आपके dog में कोई भी प्रॉब्लम हो गया हेल्थ रिलेटेड, तो दोस्तों उसके लिए हमारे टीम में डॉक्टर हैं, इसके लिए Whatsapp नंबर है, इस पर आप लोग कंसल्ट कर सकते हो, या फिर आप लोग हमारे Website पर भी आ सकते हो जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। बहुत ही अच्छे डॉक्टर हैं।
आपको अच्छा सलाह ही हमेशा लेना चाहिए अपने प्यारे से पेट के लिए। तो दोस्तों ये छोटा सा वीडियो था, अगर ये वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए। हमारा एम है 2000 लाइक्स का, और साथ ही साथ इस वीडियो को सब्सक्राइब भी कर लीजिए, ऐसा ही रेड कलर में नीचे सब्सक्राइब मिलेगा। दोस्तों तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।